Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी विद भूषण के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं UP Board Result 2021 के बारे में। इसमें फुली आपको समझाएंगे कि आप जो है बिना रोल नंबर संशय बना होगा कि इस वर्ष परीक्षा नहीं हुई, आपका प्रवेश पत्र जारी नहीं किया गया, तो आप जो है बिना रोल नंबर के कैसे अपना रिजल्ट देख पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फुल इस वीडियो में आपको समझ आ जाएगा कि आपको रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से सत्र 2020-21 के लिए यूपी बोर्ड की रिजल्ट प्रक्रिया में बदलाव किए गए हैं। अब जो है पहले की तरह छात्र अपने रोल नंबर से अपना परिणाम नहीं देख पाएंगे, बल्कि बिना रोल नंबर के ही परिणाम दिखाई देंगे। दरअसल वैश्विक संक्रामक महामारी कोविड-19 के कारण असामान्य परिस्थितियों में उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से सत्र 2020 और 21 के लिए यूपी बोर्ड की कक्षा 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं भी रद्द कर दी गई हैं। इस कारण इस वर्ष छात्रों को आंतरिक मूल्यांकन कार्य आधारित असेसमेंट योजना के तहत नंबर दिए जा रहे हैं। परिणाम जुलाई के दूसरे या तीसरे सप्ताह में जारी होगा। ये भी आपके लिए अच्छा नोटिफिकेशन है। जो परिणाम है आपका 10वीं और 12वीं का जुलाई के दूसरे या तीसरे सप्ताह में जारी हो जाएंगे। आप लोग, आप लोगों को ज़्यादा आप इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। सबसे अहम बात यह है कि कोरोना महामारी के कारण लागू लॉकडाउन के यूपी बोर्ड की ओर से परीक्षार्थियों के प्रवेश पत्र भी जारी नहीं किए गए थे, जबकि बिना रोल नंबर के नतीजे जारी करना, परिणाम देखना दोनों ही बड़े मुश्किल कार्य हैं। ऐसे लाखों विद्यार्थी और उनके अभिभावकों के मन में रिजल्ट कैसे देखा जाए जैसे प्रश्न उठ रहे होंगे, क्योंकि प्रत्येक वर्ष रोल नंबर के आधार पर ही रिजल्ट देखा जाता रहा है। देखिए, इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में जो भी संशय होगा सब क्लियर हो जाएगा। बस वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है, पूरा वीडियो आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी अधिक से अधिक इस वीडियो का लाभ मिल सके। अब अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको बता दें कि इस बार जो है यूपी एमएसपी की ओर से बोर्ड कक्षाओं का रिजल्ट जारी करने के लेकर एक नई व्यवस्था की गई है। इस बार रिजल्ट नामांकन संख्या अथवा जो आपका पंजीकरण संख्या है उसके ज़रिए ये जो है आपका रिजल्ट देखा जा सकेगा। इसके लिए यूपी बोर्ड ने अपनी तैयारी पूरी कर ली है। संबंधित स्कूलों को परीक्षार्थियों के नामांकन संख्या अथवा पंजीकरण संख्या की जानकारी दुरुस्त करने और सूची बनाकर अपडेट करने के निर्देश दिए गए हैं। आप रिजल्ट कैसे देख पाएंगे ये संशय अब आपका दूर हो गया होगा, क्योंकि आपको रिजल्ट या नामांकन संख्या के जरिए जो आपका होगा उसी से आपको रिजल्ट देखना है। इस बार रिजल्ट आपको देखने के लिए नामांकन संख्या का उपयोग करना पड़ेगा। वहीं जिन विद्यार्थियों को अपने नामांकन संख्या या पंजीकरण संख्या मालूम नहीं है तो वे जो है उनकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें, वो अपने संबंधित विद्यालय में संपर्क करें। प्रत्येक विद्यालय में विद्यार्थी के प्रवेश के समय एक रिकॉर्ड तैयार किया जाता है। इस रिकॉर्ड में उनका नामांकन संख्या अथवा पंजीकरण संख्या दर्ज होता है। उससे आप, अगर आपको पता नहीं है तो उसे आप पता कर लें, उसी से आप अपना रिजल्ट इस वर्ष देख पाएंगे। आशा करता हूं कि वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.